फ्रेंड्स, ऑनलाइन और Offline दोनों जगहों पे आपको bike और scooter के बहुत सारे अलग-अलग यूनिक प्रोडक्ट्स और accessories मिल जाते हैं। इनमें से कुछ प्रोडक्ट होते हैं फ़ायदेमंद, यूज़फुल, जो कि काफ़ी अच्छे होते हैं, लेकिन बहुत सारे प्रोडक्ट बिल्कुल यूजलेस होते हैं, बेकार होते हैं और इन्हें खरीद के सिर्फ आप अपने पैसे की बर्बादी ही करते हो। तो ऐसे ही 6 Useless Bike और Scooter प्रोडक्ट के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो कि आपको कभी भी नहीं खरीदना चाहिए। और जो छठा नंबर का प्रोडक्ट है वो तो मेरा फेवरेट है, आपको भी पसंद आएगा। दिखने में बहुत जबरदस्त है लेकिन वर्थलेस है, वो भी बिल्कुल बेकार है। वैसे इससे पहले मैंने 12 Useful Bike और Scooter प्रोडक्ट के ऊपर में एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। साथ ही सारे यूजफुल प्रोडक्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। तो अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो जाकर आप उन्हें वहां से परचेस कर सकते हो। पहला प्रोडक्ट है ये cruise control throttle clamp lock assist. पहले मैं आपको बहुत शॉर्ट में बताता हूँ ये प्रोडक्ट है क्या, ये bike में कैसे इंस्टॉल होता है और ये क्या और कैसे काम करता है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा क्यों मैं इसे बेकार प्रोडक्ट बोल रहा हूँ। देखो यहाँ पे आपको मिल जाता है cruise control with adjustable screw, साथ ही यहाँ पे सिलिकॉन रिंग भी आपको मिल जाता है। इस सिलिकॉन रिंग को आपको bike का जो थ्रॉटल है वहाँ पे अच्छी तरह से उसके एंड पे फिक्स कर देना होता है। इसके बाद ये जो क्रूज कंट्रोल है इसे इसी सिलिकॉन रिंग के ऊपर में सेट करना होता है और स्क्रू को टाइट कर देना होता है। अब डिज़ाइन के हिसाब से ये प्रोडक्ट कुछ इस तरह से काम करता है कि जब हम लोग एक्सेलेरेटर को लेते हैं तो ये क्रूज कंट्रोल जो है ये ऊपर की तरफ उठ जाता है। अब किसी भी स्पीड को लॉक करने के लिए सिंपली हमें इस क्रूज कंट्रोल को एक उंगली की हेल्प से नीचे जो हमारा लीवर है वहां तक टच करना होता है और उसके बाद छोड़ देना होता है। इससे क्या होता है कि स्पीड लॉक हो जाता है और क्रूज कंट्रोल को अनलॉक करने के लिए जस्ट हम लोग थ्रॉटल को नीचे की तरफ पुश करेंगे तो क्या होगा कि ये अनलॉक हो जाता है। हालांकि मैंने इसे काफ़ी अलग अलग चीज़ों में टेस्ट करके भी देखा है। टेस्ट का रिजल्ट बताने से पहले मैं आपको एक बहुत बड़ा इसका जो ड्रॉबैक मुझे लगा, जिसके वजह से मैं इसे बेकार प्रोडक्ट बोल रहा हूँ, वो मैं आपको शो कर देता हूँ।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको इस प्रोडक्ट का एक बहुत ही बड़ा जो ड्रॉबैक है उसके बारे में बताना चाहूँगा। देखो यहाँ पे आप देख लो कि जब भी आप ब्रेक को लोगे तो ये देखो क्या हो रहा है कि जब भी आप ब्रेक अप्लाई कर रहे हो तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है और ये ऊपर की तरफ जा रहा है मतलब क्या हो रहा है कि जो थ्रॉटल है वो रोल हो जा रहा है। तो भाई जब भी आप ब्रेक लोगे तो एक्सेलेरेटर बढ़ जाएगा। मैं इसे ऑन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक बार इंजन ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देखना, ठीक है, यहाँ पे आपको आरपीएम दिखाई दे रहा है। फिलहाल अभी 2000 के आसपास आरपीएम दिखाई दे रहा है। थोड़ा क्लोज करके दिखा दो आप, ठीक है। यहाँ पे आप देखो, ठीक है, आपको आरपीएम यहाँ पे आपको जस्ट गौर करना, आपको आरपीएम दिखाई दे रहा है। अब देखो जब भी मैं ब्रेक अप्लाई करूंगा, ठीक है, जब भी मैं ब्रेक अप्लाई करूंगा तो भाई ऐसे कैसे प्रोडक्ट को यूज़ किया जा सकता है। आप देख रहे हो कि जब भी मैं ब्रेक को अप्लाई कर रहा हूं तो ये अपने आप इसके वजह से, इसके फंक्शन की वजह से क्या हो रहा है कि जो आरपीएम है, इंजन का रेस जो है वो बढ़ जा रहा है।
अब अगर राइडिंग टेस्ट की बात की जाए तो देखो मैंने राइड करते समय स्पीड को लॉक करके देखा। जी हाँ, ये लॉक तो करता है स्पीड को, ठीक है। यहाँ पर आपको क्रूजिंग की फैसिलिटी तो मिल जाती है, लेकिन दिक्कत क्या है कि इस क्रूज कंट्रोल को लॉक करना और अनलॉक करना इतना ज़्यादा भी आसान नहीं है।
खास करके जब आप वहाँ पे चला रहे हो जहाँ पे थोड़ा भीड़ भाड़ है या स्पीड ब्रेकर आ जाए, गड्ढे आ जाए, कोई जानवर आ जाए, आपको एकदम से इमरजेंसी ब्रेक लगाना हो तो ये बिल्कुल भी सेफ नहीं है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ कि आप इसे बिल्कुल भी परचेस नहीं करें। ये बिल्कुल भी यूजफुल प्रोडक्ट नहीं है, थोड़ा भी यूजफुल नहीं है, पूरी तरह से ये अनसेफ है और यूजलेस प्रोडक्ट है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये tyre fluorescent valve stem caps. Friend, जितने भी प्रोडक्ट मैंने ऑनलाइन मंगाए हैं उनमें से ये जो टायर वाल्व स्टेम कैप्स है ये सबसे ज़्यादा यूजलेस प्रोडक्ट है। जी हाँ, पहली नज़र में आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि रात के अंधेरे में आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा ये ग्लो करते हैं, लेकिन इसके पीछे कुछ और भी सच्चाई है जो कि आपको पता होना चाहिए। देखो, जब आप इसे अपने bike के, कार के, scooter के टायर के वाल्व स्टेम कैप्स वहाँ पर लगा देते हो, उसके बाद क्या होता है कि सन, सूरज की रोशनी की वजह से या घर में भी आपका जो बल्ब है उनके वजह से क्या होता है कि ये लाइट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ये ल्यूमिनस मटेरियल के बने हुए होते हैं, जिसके बाद ये ग्लो करने लगते हैं। लेकिन इनके साथ दिक्कत ये है कि मैंने प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट किया है, मैंने चेक किया है तो पाँच मिनट के अंदर ही इनका जो ग्लो है वो सिक्सटी परसेंट तक कम हो जाता है। मैंने और भी चेक किया तो दस मिनट के अंदर में ये एट्टी परसेंट तक एकदम लेस ग्लो होने लगता है। आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने इस तरह का प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो। ये तो अंधेरे की बात हो रही है जहां पे थोड़ा बहुत दिख भी जाता है ग्लो करते हुए, लेकिन रियल वर्ल्ड में जब अपन bike को, कार को, scooter को चलाओगे तो भाई आसपास में रोशनी भी तो थोड़ी बहुत होगी, वहां पे तो ये वाल्व स्टेम कैप्स बिल्कुल काम नहीं करते हैं। जितनी मर्जी देर तक आप इसे सूरज की रोशनी में छोड़ दो और रात के समय में, अंधेरे के समय में चलाओगे तो बिल्कुल रोड में आपके टायर में ऐसा कुछ भी नहीं लगने वाला, व्हील में नहीं दिखने वाला कि आपने इस तरह का प्रोडक्ट यूज़ किया है। तो ये बिल्कुल यूजलेस प्रोडक्ट है, कहीं से भी और किसी भी सिचुएशन में ये ग्लो करते हुए नहीं दिखाई देंगे रोड्स पे। तो मैं इस प्रोडक्ट को भी आपको रिकमेंड नहीं करने वाला हूं, आप इसे कभी भी नहीं खरीदे, बिल्कुल पैसे की बर्बादी आपकी होगी, ये बिल्कुल यूजलेस प्रोडक्ट है। इन यूजलेस प्रोडक्ट्स के बीच में मैं आपको एक यूजफुल प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहूंगा जो कि है ये CaRPM GaragePro OBD स्कैनर। अभी Summer Sale की वजह से आपको यहाँ पे पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है और ये बहुत ही यूजफुल और इसे यूज करना भी काफी ही ज्यादा आसान है। फ्रेंड्स, सिंपली आपको इस ओबीडी स्कैनर को कार या फिर bike के ओबीडी पोर्ट से लगाना है। अगर आपके bike में ओबीडी पोर्ट नहीं दिया गया है तो आप इस कनेक्टिंग केबल का यूज कर सकते हो जो कि ओबीडी स्कैनर के साथ ही आता है। इसके बाद आप GaragePro App के हेल्प से कई सारे अलग अलग फंक्शन परफॉर्म कर सकते हो। जैसे कि ट्रैक मोड की बात कर ले तो ये आपको बताता है कि आपकी bike जीरो से चालीस, जीरो से साठ, जीरो से अस्सी इस तरह के स्पीड को कितने टाइम में अचीव करती है। यहाँ पे लाइव डेटा का भी ऑप्शन है जहां से आप speed, RPM, battery voltage, engine load, throttle position, intake air temperature, engine run time, control module voltage, इन सब का लाइव डेटा देख सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पे आप बेसिक स्कैन भी परफॉर्म कर सकते हो और बेसिक स्कैन के अलावा यहाँ पे फुल स्कैन की भी फैसिलिटी दी गई है जहां पे आप अपने कंप्लीट इंजन और सारे मॉड्यूल्स को हंड्रेड परसेंट फुल्ली स्कैन कर सकते हो। अगर कोई एरर होगा तो आपको एरर कोड दिखाई देगा, साथ ही यहाँ पे जितने भी फॉल्टी कोड्स हैं वो आप क्लियर भी कर सकते हो।
स्कैन रिपोर्ट आप यहाँ ऐप में भी देख सकते हो। इसके अलावा ये जो रिपोर्ट है वो आपको मेल में भी मिल जाता है। Bike वेरिएंट का जो प्राइस है वो है दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। कार्स के लिए कई अलग अलग वेरिएंट में आपको ये ओबीडी स्कैनर मिल जाता है जो कि अलग अलग बेनिफिट्स के साथ आता है और उनका प्राइस रेंज भी अलग अलग है, तो आप अपना जो यूजेस है उसका अकॉर्डिंग इन्हें चुन सकते हो। साथ ही आप spare parts by garage pro इस ऐप को भी डाउनलोड कर ली, यहाँ से आप अपने कार के लिए Spare Parts को ऑर्डर कर सकते हो। ऐप और वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रोडक्ट है मोटुल का ये चेन पेस्ट, जिसे मैंने अपने bike के चेन को लुब्रिकेट करने के लिए ऑर्डर किया था। वैसे तो मोटुल के प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन मोटुल का जो चेन पेस्ट है ये बिल्कुल वर्थलेस है, बिल्कुल यूजलेस है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले काफ़ी समय से मैं एक्सपेरिमेंट के लिए अपने bike के चेन्स में इसे यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन मैंने गौर किया कि एक तरफ यहाँ पे क्या है, देखो कि इस चेन पेस्ट के अंदर में आपको व्हाइट कलर का देखोगे तो यहाँ पे आपको पेस्ट मिल जाता है जो एज अ लुब्रिकेंट काम तो करता है, यहाँ पे ब्रश को भी दिया गया है, लेकिन इसे यूज़ करना और चेन को लुब्रिकेट करना काफ़ी मुश्किल काम है, क्योंकि इससे हो ये जाता है कि एक तो चेन के जो इंटरनल पार्ट्स है वहाँ तक ये पेस्ट अच्छी तरह से नहीं पहुँच पाता है, उन्हें लुब्रिकेट नहीं कर पाता है। इसके अलावा जब आप इसे यूज़ करते हो तो चूंकि ये अच्छी तरह स्प्रेड नहीं होते हैं तो कहीं ना कहीं आपको ओवर लुब्रिकेशन करना पड़ जाता है, जिसके वजह से भी क्या होता है कि आपका जो bike का चेन है उसे नुकसान पहुंचता है। जो रिंग्स वगैरह ओरिंग्स वगैरह हो गया, एक्सरिंग हो गया, इन्हें भी नुकसान पहुंचता है। तो बेस्ट होता है कि चाहे मोटुल का जिसका भी यूज़ करना हो आप स्प्रे को आपको यूज़ कर लो, उससे क्या होता है कि आप सही क्वांटिटी में ओवर लुब्रिकेशन नहीं किए बिना भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन चेन पेस्ट बिल्कुल भी सही से चेन को लुब्रिकेट नहीं कर पाते हैं तो आप इसे खरीद के पैसे की बर्बादी बिल्कुल भी नहीं करें। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये gear shifter shoe protector rubber cover, और इस प्रोडक्ट के बारे में आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि खास करके अभी बारिश के मौसम में क्या होता है कि बार बार गियर चेंज करने के बाद हमारा जो शूज़ है वहाँ पे ब्लैक स्पॉट जो काला धब्बा है वो बन जाता है, जो कि शूज़ को भी ख़राब करता है, दिखने में भी ख़राब लगता है। इसलिए बहुत सारे लोग इस तरह के प्रोडक्ट को अपने bike का जो गियर लीवर है वहाँ पे यूज़ करते हैं। इसी मकसद से मैंने भी इसे मंगाया था। कहने को तो ये यूनिवर्सल है, लेकिन देखो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि भाई यहाँ पे जो होल है ये बहुत छोटा सा दिया गया है। हालांकि ऑनलाइन अलग-अलग bike के मॉडल के हिसाब से ही मंगाने का ऑप्शन है, लेकिन मैंने ये वाला मंगाया है और ये किसी भी bike में मैंने ट्राई किया वो फिट ही नहीं हो रहा है। इसमें होल इतना कम है, कहने को तो यूनिवर्सल है, लेकिन जब तक ये फिट नहीं होगा तो इसे यूज़ किस तरह से किया जाएगा। तो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँ कि इस तरह के प्रोडक्ट को भी मंगा के आप पैसे की बर्बादी नहीं करें जिसे आप यूज़ भी नहीं कर पाओ। इससे भी बेहतर बेहतर ऑप्शन आपको ऑनलाइन ही मिल जाएंगे, जिसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया है। तो इस वाला जो प्रोडक्ट है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसे ऑर्डर कर लो। मैं पिछले दो साल से यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी बेहतर भी है। लेकिन ये वाला जो Gear Shifter Shoe Protector है ये बिल्कुल वर्थलेस है, बिल्कुल यूजलेस है, तो आप इसे ऑर्डर करके पैसे की बर्बादी नहीं करें।
नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये हेलमेट एलईडी लाइट। इसे आप पूरी तरह से बेकार तो नहीं कह सकते हो, ये यूज़फुल तो है, लेकिन ओवर the time जो मैंने यूज़ किया तो मैंने इसमें कई सारी खामियां भी देखी है। यूज़ करना तो बहुत आसान है, हेलमेट में पीछे आप वेलक्रो को लगा दो और उस वेलक्रो के हेल्प से ही ऐसे आप अटैच कर सकते हो। तीन अलग अलग फ्लैशिंग मोड में आता है जो कि रात में भी काफ़ी हद तक विजिबल तो होता है, लेकिन मैंने यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें देखा, नोटिस किया है कि एक तो ओवर the time जो आप लगातार इसे यूज़ करते जाते हो तो होता यह है कि जो वेलक्रो है वो सही से चिपकता नहीं है, ये ढीला हो जाता है, जिससे इस हेलमेट एलईडी लाइट के गिरने का चांसेस बढ़ जाता है। साथ ही यहाँ पे परमानेंट किसी तरह का कोई भी सॉल्यूशन नहीं है कि आप इसे परमानेंटली फिक्स कर दो, उससे भी प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिलता है। मैंने यहाँ पे बैटरी का भी इशू देखा है कि जैसे आप यूज़ करते हो तो लगातार यूज़ करते जाते हो तो बैटरी बैकअप बहुत कम हो जाता है और कुछ देरों में ही डिस्चार्ज होने लगता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग है। इससे भी आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्राइस प्राइस के हिसाब से भी मैं इसे वर्थलेस बोल रहा हूँ क्योंकि इसका प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है। एक तो चाइनीज़ प्रोडक्ट है, कंपनी का कहना है कि वाटर प्रूफ है, लेकिन बरसात के दिनों में ये चलेगी कि नहीं चलेगी इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। इन जनरल इसका प्राइस मैक्सिमम टू मैक्सिमम होना चाहिए कम से कम दो सौ रुपये तक, लेकिन आपको ये ऑनलाइन Offline पाँच सौ से लेकर हज़ार रुपये, कहीं कहीं तो पंद्रह सौ रुपये में मिलता है। तो मैं इससे एज अ वर्थलेस प्रोडक्ट मानूंगा, आपको रिकमेंड भी नहीं करूंगा। इसे भी खरीद के आप पैसे की बर्बादी करोगी, कब तक चलेगा कोई भी गारंटी नहीं है। और फाइनली जो आखिरी प्रोडक्ट है वो ये है Iron Man helmet. I am sure इसके ऊपर मेरा जो यूट्यूब वीडियो था आपने जरूर से देखा होगा। अगर यूट्यूब में नहीं देखा होगा तो इंस्टाग्राम जो रील है वो काफ़ी वायरल हुआ था, 43 मिलियन प्लस व्यूज़, 1.3 मिलियन लाइक, तो आपने वो जरूर से देखा होगा। अब इसके बारे में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं कि वीडियो को अधूरा छोड़ के चले जाते हैं। मैंने उस वीडियो में आपको बताया था कि भाई ये राइडिंग के लिए बिल्कुल भी नहीं है, ये राइडिंग हेलमेट है ही नहीं। एक तो इसका जो प्राइस है वो है पैंतीस हज़ार रुपये, बहुत ज़्यादा है। ठीक है, यूनिक प्रोडक्ट है, बहुत ज़बरदस्त है, आई कैचिंग है, लेकिन भाई ये घर में बच्चों के यूज़ करने के लिए आप भी रील बना सकते हो उसके लिए है, लेकिन ये राइडिंग के लिए बिल्कुल भी नहीं है, कुछ भी दिखाई नहीं देता है। इसलिए मैं इस प्रोडक्ट को इंक्लूड कर रहा हूँ कि ऐसा नहीं सोच के आप ऑर्डर कर ले कि भाई राइडिंग के लिए है और आप इसे मंगा के पछताओ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक तो नियम के खिलाफ है, हेलमेट जो है आपका सर में सही से फिट भी नहीं होगा, तो ये आपके पैसे की बर्बादी करा सकता है। इसलिए इस प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रहा हूं कि वैसे तो मस्ती मजाक के लिए बहुत बेहतर प्रोडक्ट है, लेकिन ये राइडिंग हेलमेट नहीं है, तो इससे भी आप राइडिंग का सोच के ऑर्डर नहीं करें। और वैसे भी पैंतीस हज़ार रुपये बहुत ज़्यादा इस चाइनीज़ प्रोडक्ट का, कोई वारंटी वगैरह कुछ भी नहीं है, कब ख़राब हो जाए कोई गारंटी नहीं है। तो भाई ये भी एक यूजलेस प्रोडक्ट है अगर आप ये सोच के इसे ऑर्डर करोगे कि ये राइडिंग में आप यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये कुछ ऐसे यूजलेस प्रोडक्ट है जो कि मेरे अकॉर्डिंग मुझे लगा आपको बताने चाहिए, क्योंकि मैं इन्हें ऑर्डर करके यूज़ करते रहता हूँ, चेक करते रहता हूँ और इसके बारे में आपको जानकारी शेयर करते रहता हूँ। तो उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.